We are bear market apps, Phoenix on our side, we riding dust.
Hey guys, this is your host Hitesh Malviya and I welcome you all to my youtube channel. आज के video में हम बात करने वाले हैं Generative आर्ट्स nft के बारे में। Generative art nft क्या होता है और कौन-कौन से Generative art nft अच्छे हैं, कौन-कौन से मार्केट प्लेस उसके हैं, ArtBlocks के बारे में बात करेंगे, FxHash के बारे में बात करेंगे और क्या चीज़ें आपको देखनी चाहिए जब आप Generative art nft आपको जब कलेक्ट करना होता है तो उसके बारे में भी थोड़ा डिस्कस करेंगे। So make sure you watch this video till the end. Also make sure you subscribe to my YouTube channel so you don't miss any future update. Generative art NFTs की बात करने से पहले बात करते हैं Generative art क्या होता है। Generative art का काफ़ी सिंपल सा मतलब है कि जो आर्ट पीस जनरेट किया जा रहा है कंप्यूटर प्रोग्राम से, राइट। सो ये एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन है आर्टिस्ट और एक प्रोग्रामर के बीच में, राइट। आर्टिस्ट जो होता अपने आइडियाज़ जो है उसको कोड के फॉर्मेट में डालता है, कोड उसके हिसाब से एक आर्ट पीस बना के देता है, तो उसको Generative art बोलते हैं। Generative art का जो सबसे बेसिक और सिंपल एग्जांपल जो है वो प्रोफाइल पिक्चर NFTs होते हैं। तो प्रोफाइल पिक्चर NFTs भी एक टाइप के बेसिक Generative art होते हैं, तो वो कैसे क्रिएट होते हैं पहले उस पर एक बार समझ लेते हैं। तो प्रोफाइल पिक्चर nft को समझने के लिए सबसे पहले ओपन सी पे कोई भी एक कलेक्शंस की इमेजेस हम देखते हैं ताकि आपको आइडिया लगे कि किस टाइप से चीज़ें काम करती है। सो फॉर एग्जांपल अगर बोर्ड एप याट क्लब जो सबसे popular profile picture nft collection है उसका अगर कलेक्शन एक बार देखते हैं तो उसमें टेन थाउजेंड सप्लाई है, टेन थाउजेंड डिफरेंट NFTs है, ठीक है। जो दस हज़ार nft है वो एक दूसरे से अलग है, कुछ ना कुछ आपको अलग दिखेगा, सबकी अलग अलग प्रॉपर्टीज़ है, अलग अलग ट्रेड्स है, राइट। तो इस टाइप से हर एक nft को अलग तरीके से जनरेट किया जाता है। तो अभी ये जो कलेक्शन है वो किस टाइप से जनरेट किया गया होगा तो वो प्रोसेस मैं आपको पहले बताता हूँ। तो ये किस टाइप से generative art profile picture nft के अंदर ये चीज़ काम करती है। तो जब भी आर्टिस्ट ने बोर्ड एप याट क्लब का या कोई भी प्रोफाइल पिक्चर nft की अगर बात करते हैं या जब वो बनाते हैं तो सबसे पहले उनको एक बेस इमेज बनानी पड़ती है। तो बी ए वाई सी केस पे आर्टिस्ट ने सबसे पहले जो ऐप की जो बेस इमेज है वो बनाई होगी, उसके बाद उसको बनानी पड़ती है लेयर्स, ठीक है। तो उस लेयर्स के अंदर ये सब लेयर्स हो गया, ये इसके हेयर्स जो है वो लेयर्स हो गई, ये आपकी जो क्लोथ है ये लेयर्स हो गई, ये यहाँ पे ये अलग से आँख दिख रही है वो लेयर्स हो गई, मतलब जो अलग अलग प्रॉपर्टीज़ है वो सारी लेयर्स के अंदर आ जाती है। तो यहाँ पे ये जो क्लोथ्स है तो ये लेयर्स हो गई, लेयर्स के अंदर फोर्टी थ्री अलग अलग टाइप के क्लोथ्स आपको दिख रहे हैं, इयरिंग्स आपको सिक्स अलग अलग टाइप के दिख रहे हैं और आईज आपको ट्वेंटी थ्री अलग अलग टाइप की दिख रही है, फर जो है आपको नाइनटीन अलग अलग टाइप के दिख रहे हैं और थर्टी सिक्स अलग अलग टाइप के हैट दिख रहे हैं। तो ये सारी लेयर्स है। तो ऑलमोस्ट यहाँ पे आपको ये टोटल लेयर वन फिफ्टी प्लस के आसपास लेयर्स यहाँ पे दिख रही है। ये जो लेयर्स है और जो मेन इसका बेस इमेज आर्टिस्ट तैयार करता है, और उसके बाद प्रोफाइल पिक्चर nft की अगर बात करते हैं तो उसमें चैन लिंक की एक सर्विस यूज होती है, उसको बोलते हैं chain link V R F. Chain link V R F क्या करता है, ये रेंडमाइज करता है। उसमें जो भी आपने इमेजेस बनाई है और लेयर्स बनाए उसके हिसाब से बैकएंड में एल्गोरिथम चलाता है और एक कॉम्बिनेशन बन के आते हैं राइट जो भी आपने अलग अलग लेयर्स बनाई है उसके हिसाब से किसी में कोई क्लोथ्स आएगा, किसी में कोई इयरिंग्स आएगी, किसी में कोई आईज आएगी, कोई ज़्यादा रेयर होगा, कोई कम रेयर होगा, किसी के पास ट्रेड्स ज़्यादा होगी, किसी के पास ट्रेड्स कम होगी। इसलिए सारे nft वेरी करते हैं राइट कुछ nft काफ़ी ज़्यादा रेयर होते हैं और कुछ nft काफ़ी बेसिक होते हैं जो फ्लोर प्राइस पर जनरली लोग सेल करते हैं। तो ये जो रेंडमाइजेशन है वो चैनलिंक वीआरएफ के थ्रू किया जाता है। जो चैनलिंक वीआरएफ की service profile picture NFTs use करते हैं, डेवलपर यूज़ करते हैं, तो वो डेवलपर का काम होता है। आर्टिस्ट का काम होता है लेयर्स बनाना, बेस इमेज बनाना, और डेवलपर का काम होता है चैनलिंक वीआरएफ यूज़ करना, कोड में उसको डालना, और इसके हिसाब से जब वो कोड में डालता है तो ये टेन थाउजेंड इमेज ऐसे रेंडमाइज होके बाहर आती है। और जो रेंडमाइज होके बाहर आती है तभी पता चलता है कि nft किस टाइप से है, राइट। आर्टिस्ट को भी नहीं पता होता कि ये nft किस टाइप से बन के आएगा, उसको तो खाली ये पता है कि लेयर्स ये है, ये बेस इमेज है। उसके बाद जो रेंडमाइजेशन होगा, उसके बाद जो प्रोग्रामिंग चलेगी, एल्गोरिथम काम करेगा, उसके बाद फाइनल रिजल्ट हमारे सामने आता है। तो ये Generative Art है, ये बेसिक Generative Art है। अभी अपन बात करते हैं Complex Generative Art की। आ, ऐसे Generative Art जिसपे काफ़ी अलग अलग शेप है, काफ़ी अलग अलग ऑब्जेक्ट्स है, एनिमेशंस वगैरह भी है, और जो एक प्रॉपर आर्ट पीस है, राइट। प्रोफाइल पिक्चर nft इतने आर्ट पीस नहीं बोल सकते उनको, बट जो प्रॉपर आर्ट पीस है जिनको देख के भी आपको काफ़ी ज़्यादा इंट्रिगिंग लग रहा है, काफ़ी मज़ा आ रहा है, तो इस टाइप के जो NFTs होते हैं वो जनरली ArtBlocks पे सेल होते हैं और FxHash पे सेल होते हैं, जो सेकंड पॉपुलर मार्केट प्लेस है जो तेजोस पे है। तो इथेरियम पे ArtBlocks है, और ArtBlocks ने ही Generative Art का जो मूवमेंट है वो चालू किया था। जनरेटिव आर्टिस्ट की कम्युनिटी काफ़ी पुरानी है वैसे, नाइनटीन एटीज़ से ये लोग काम कर रहे हैं। कम्युनिटी काफ़ी छोटी थी पहले, इतना उनको एक्सपोजर मिला नहीं था, और पहले एग्जीबिशन वगैरह भी काफ़ी लिमिटेड होते थे, तो काफ़ी नीश कम्युनिटी थी। बट ArtBlocks के आने के बाद जब NFTs वगैरह इसके लॉन्च होना स्टार्ट हो गया तो लाइक कई लोगों को इसके बारे में पता चला, लोग कलेक्ट करते हैं, और ArtBlocks के NFTs जनरली उनकी वैल्यू भी अप्रिशिएट काफ़ी सही होती है और वैल्यू ड्रॉप भी इतनी नहीं होती। और अल्टीमेटली अगर आप you know कई लोग उसको ऐसे कलेक्ट करने के लिए बाई करते हैं, लाइक फ्लिपिंग का सीन ज़्यादा लोगों का ऐसा होता नहीं है, कई लोग ऐसे बाई करके अपने पास रखते हैं क्योंकि आर्ट पीस इतने ज़बरदस्त होते हैं। सो ArtBlocks के बारे में सबसे पहले बात करते हैं। सो ArtBlocks का जो मार्केट प्लेस है उसकी वेबसाइट artblocks डॉट आई ओ है। तो इस पर जनरली जो भी नए आर्टिस्ट वगैरह होते हैं वो इस पर ही मिंट करते हैं। तो ArtBlocks के अंदर बेसिकली तीन टाइप के इनके कलेक्शंस होते हैं। एक होता है क्यूरेटेड, एक होता है प्रेजेंस, तीसरा एक्सप्लोरेशंस। तो जो एक्सप्लोरेशन वाला जो कलेक्शन होता है वो ओपन एडिशन होता है, वो फ्री मिंट होता है जनरली। एक्सप्लोरेशन वाला सेगमेंट उन्होंने रिसेंटली चालू किया है। तो फ्रेंडशिप ब्रेसलेट करके जो था वो सबसे पहले इस पर लॉन्च हुआ था। तो इसमें ये फ्री मिंट था, बट उनके लिए था जो कोई ना कोई आर्ट ब्लॉक का nft होल्ड कर रहे हैं और जिन्होंने 26 अक्टूबर से पहले बाई किया हो। तो मैं भी होल्ड कर रहा था, तो मैंने भी फ्रेंडशिप ब्रेसलेट जो है वो दो मिनट किए थे। अभी उनकी फ्लोर प्राइस भी काफ़ी डिसेंट पॉइंट सिक्स ईथर के आसपास चल रही है और ये कलेक्शन काफ़ी सही है। ओपन एडिशन था और इस ओपन एडिशन में हंड्रेड के के आसपास NFTs थे, बट फोर्टी परसेंट ही मिंट हुआ, फोर्टी के के आसपास अभी इसकी टोटल सप्लाई है। इसके अलावा एक्सप्लोरेशन वाले पार्ट में तेईस नवंबर को एक और एक्सप्लोरेशन वाला nft कलेक्शन लॉन्च हुआ था मार्फा युका का, सो ये भी काफ़ी सही था। तो इस टाइप से एक्सप्लोरेशन भी होते हैं, इसको वॉच आउट कर सकते हो। एक्सप्लोरेशन वाले में ओपन एडिशन होते हैं, मतलब फ्री मिंट जनरली होते हैं, बट उसमें भी डिपेंड करता है, कुछ क्राइटेरिया वैसे वाइट लिस्टिंग का हो सकता है, बट ये जनरली फ्री मिंट वाला सेक्शन होता है। इसके बाद जो मेन यहाँ पे इनका सेगमेंट है क्यूरेटेड वाला सेगमेंट है, तो इसमें क्यूरेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि सारे जनरेटिव आर्टिस्ट तो टॉप के होते ही नहीं है, बट Artblocks Curated वाले में जो काफ़ी जिनका अच्छा काम है, जिनका एक प्रीवियस you know work history अच्छा है, जिनका आर्टिस्टिक प्रोफाइल काफ़ी सही है, उसके हिसाब से और बाकी आर्ट वर्क के हिसाब से वो क्यूरेट करते हैं। तो जो क्यूरेटेड वाला सेक्शन जो है वो जनरली काफ़ी पॉपुलर है, वहाँ पे इंटरेस्ट ज़्यादा आता है, लोग वहाँ पे ज़्यादा मिंट करते हैं और वहाँ पे सेकेंडरी मार्केट प्लेस पे भी वॉल्यूम काफ़ी आता है। जैसे ओपन सी वगैरह पे जैसे मिंट होने के बाद ओपन सी पे ट्रेड होता है तो लोग वहाँ पे भी बाई करते हैं। तो जनरली Artblocks Curated वाला सेक्शन काफ़ी पॉपुलर है। इसके बाद एक और सेक्शन इनका जो है वो कोलाब्रेशन का है। तो कोलाब्रेशन में वो लीडिंग आर्टिस्ट के साथ कोलाब्रेशन करते हैं। तो अभी इनका नेक्स्ट कोलाब्रेशन जो मेजर आने वाला है वो न्यू वर्ल्ड्स करके आने वाला है और इस पर कई सारे nft कलेक्शन जो आते हैं उनकी सप्लाई ज़्यादा होती नहीं है, पाँच सौ, छः सौ, ढाई सौ, हज़ार इतनी होती है, हज़ार लाइक एवरेज मान के चलो। तो ये जो इनका एक कोलाब्रेशन है वो आ, ये आपका एक सप्ताह के बाद स्टार्ट होगा इसका ऑक्शन, छः इथर से इसकी प्राइस स्टार्ट होगी, डच ऑक्शन है, हायर प्राइस से स्टार्ट होगा फिर डाउन होता जाएगा वो जैसे जैसे उसका सप्लाई डिमांड का रेशो होगा उसके हिसाब से। ये भी काफ़ी ज़्यादा हाईली एंटिसिपेटेड मिंट होने वाला है, बट यहाँ पे काफ़ी क्रेज़ होगा। और Artblocks पे जिस पे काफ़ी डिमांड होती है जिन मिंट पे, वहाँ पे गैस वॉर काफ़ी ज़्यादा होता है और मिंट करना ईजी नहीं होता, तो लाइक उसमें थोड़ा सा डिफिकल्ट गेम है। जो लाइक जो nft अच्छे हैं, जैसे आपको पता है कि nft काफ़ी बड़ा है, बड़े आर्टिस्ट का है, तो उसमें मिंट करने के टाइम पे कई लोग मिंट करते हैं, तो थोड़ा सा you know gas वगैरह देना पड़ता है, कई बार ट्रांजेक्शन आपका फेल हो जाता है, वो सब इशू होते हैं। पहले जब गैस फीस काफ़ी राइज होती थी इथेरियम की, उस टाइम Artblocks की वजह से काफ़ी राइज होती थी। Artblocks का काफ़ी बड़ा <laughs> कंट्रीब्यूशन होता था। जब भी Artblocks में कोई बड़ा मिंट होता था तब इथेरियम में गैस फीस दो सौ डॉलर तीन सौ डॉलर चली जाती थी। तो Artblocks का इतना ज़्यादा क्रेज़ था लास्ट बुल मार्केट में। अभी थोड़ा सा क्रेज़ कम है, बट वो वापस पिकअप कर लेगा जब भी nft का बुल मार्केट आएगा। तो Artblocks के जो मिंट है या फिर सेकेंडरी मार्केट प्लेस में भी NFTs है वो अच्छा कर सकते हैं। तो ये तो Artblocks के ऊपर मिंट करना है तो इस टाइप से आप कर सकते हो। एक और सेक्शन यहाँ पे प्रेजेंट्स करके है, तो उस पर भी कुछ NFTs वगैरह आपको यहाँ पे दिख सकते हैं। तो यहाँ पे भी कुछ एक अलग से क्यूरेशन लोग करते हैं, उसके हिसाब से अलग-अलग आर्टिस्ट की प्रोफाइल आप देख सकते हो, उसके बारे में पढ़ सकते हो, उसका क्या थॉट प्रोसेस है आर्ट वर्क के पीछे, और इनमें मिंट भी कर सकते हो। इसके अलावा Artblocks के nft अगर आपको ओपन सी से कलेक्ट करना है और ओपन सी से एक टाइम के बाद कलेक्ट करना है, जब आपको एक बार पता चल जाए कि किस टाइप से फ्लोर परफॉर्मेंस है, किस टाइप से sales volume वगैरह आया है, तो वो आप ओपन सी से ले सकते हो। तो उसके लिए एक वेबसाइट है सांसा डॉट एक्स वाई जेड। तो सांसा डॉट एक्स वाई जेड में क्या है कि आप जो भी ये Generative Art के कलेक्शंस वगैरह इनको ट्रैक कर सकते हो, ईजिली ट्रैक कर सकते हो, क्योंकि ओपन सी पे आप, आपको वन बाई वन सर्च करना पड़ेगा, आपको एक डैशबोर्ड सीधा नहीं मिलता जिससे आप पता लगा सको किसका कितना फ्लोर है। बट ये वेबसाइट काफ़ी अमेजिंग है, इस पर आप सीधा पता लगा सकते हो कि किसमें कितना किसका फ्लोर है। तो ये वेबसाइट Artblocks के सारे nft कलेक्शन को लिस्ट करता है, उनकी प्रॉपर रैंकिंग वगैरह की हुई है फ्लोर प्राइस वगैरह के हिसाब से।
सप्लाई के हिसाब से, परसेंटेज ऑफ चेंजेस के हिसाब से। सो, यहाँ पे सबसे पॉपुलर और सबसे पुराना जो आर्ट ब्लॉक का nft कलेक्शन है वो क्रोमी स्क्विगल है। तो ये स्नो प्रो जो है उनका फाउंडर है आर्ट ब्लॉक का, उन्होंने लॉन्च किया था जब आर्ट ब्लॉक प्लेटफॉर्म लॉन्च हुआ था। तो ये काफ़ी पॉपुलर है और इसकी फ्लोर प्राइस काफ़ी बड़ी थी। ये जब लॉन्च हुआ था तो आई गेस फ्री मिंट था और अभी जो इसकी फ्लोर प्राइस है 16.4 इथर के आसपास चल रही है। बीच में उसकी 3-4 महीने पहले फ्लोर प्राइस, अ, 7 इथर के आसपास चली गई थी, बट काफ़ी ज़्यादा सही यहाँ पे राइज देखने को मिला, ऑलमोस्ट प्राइस वापस डबल हो गई है। तो ये like one of the blue chip NFT आप कह सकते हो आर्ट ब्लॉक का। इसके अलावा सबसे महंगा अगर इनका nft कलेक्शन आपको देखना है तो वो ये द इटरनल पंप करके है, जिसका फ्लोर प्राइस 245 इथर चल रहा है। फिडेंजा का जो फ्लोर प्राइस है 87 चल रहा है, रिंगर्स का 59 चल रहा है, राइट। तो इस टाइप से ये सबके फ्लोर प्राइस कुछ कुछ nft कलेक्शंस के काफ़ी ज़्यादा, उनके आर्टिस्ट प्रोफाइल पे भी, अ, डिपेंड करता है, सप्लाई पे भी डिपेंड करता है। यहाँ पे सप्लाई 50 ही है इसलिए इसका फ्लोर प्राइस ज़्यादा है। सप्लाई यहाँ पे ऑलमोस्ट 999 है इसलिए यहाँ पे यू नो फ्लोर प्राइस इसका थोड़ा सा ज़्यादा है। तो सप्लाई अगर कम होती है तो उसके हिसाब से फ्लोर प्राइस भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो फिडेंजा का अगर कलेक्शन आप देखते हो एक बार, देखने के लिए किस टाइप से ये कलेक्शंस होते हैं और क्या रीज़न है कि इनकी फ्लोर प्राइस इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इस कलेक्शन को अगर देखते हैं फिडेंजा लाइक ऑलमोस्ट 100 इथर पे मिल रहा है। तो वैसे तो ये आपको दिखेगा कि यार ये तो काफ़ी सिंपल है और क्या है, बट बात ये है ना कि सर ये मॉडर्न आर्ट के अंदर आता है। सो मॉडर्न आर्ट के सीन के अंदर क्या होता है, जो एग्जीबिशन भी होते हैं, बड़े एग्जीबिशंस वगैरह होते हैं, उसमें भी इस टाइप के जो आर्ट पीस होते हैं ना वो काफ़ी महंगे सेल होते हैं। लाइक मल्टी बिलियन डॉलर लोग पे करते हैं, ten million dollar, fifteen million dollar में भी इस टाइप के आर्ट पीस जाते हैं। So art is very subjective, right. आप और मैं हो सकता है नहीं समझ पाए कि इस पर क्या है, बट ये आर्ट जो है आर्टिस्ट ने नहीं बनाया, कंप्यूटर ने बनाया है, राइट। आर्टिस्ट ने कोड किया उसको और कंप्यूटर ने रिजल्ट दिया है। तो ये कंप्यूटर द्वारा बना हुआ एक आर्ट पीस है, एक प्रोग्राम द्वारा बना हुआ आर्ट पीस है, एल्गोरिथम द्वारा बना हुआ आर्ट पीस है, और इसकी वैल्यू इसलिए बढ़ी क्योंकि इसकी डिमांड ज़्यादा है, राइट। और जब किसी चीज़ की डिमांड होती है तो उसकी वैल्यू ऑटोमेटिक हो जाती है, राइट। तो वो वाली बात है। तो इसलिए आर्ट इज़ वेरी सब्जेक्टिव चीज़। तो उसमें आर्ट में हम ऐसा नहीं बोल सकते कि यार ये क्या कैसी चीज़ है, इसमें तो पता नहीं चल रहा है यार इतनी प्राइस क्यों है। तो प्राइस बायर्स डिसाइड करते हैं। इसके लिए ArtBlocks के जो सारे nft काफ़ी सब्जेक्टिव होते हैं, उसमें हो सकता है आपको पसंद नहीं आए, आप सोचो कि यार क्या मतलब है, इसमें कोई मज़ा नहीं आ रहा। कई कुछ ऐसे आर्ट पीस आपको दिख सकते हैं ArtBlocks से जो काफ़ी अच्छे हैं, बट उनका फ्लोर प्राइस ज़्यादा नहीं है। बट वो अगेन डिमांड के ऊपर डिपेंड करता है कि अभी डिमांड उनकी कम होगी, आगे जाके बढ़ेगी तो क्या पता फ्लोर प्राइस बढ़ जाए। तो फिडेंजा का ये एग्जाम्पल यहाँ पे हो गया। और इसके अलावा इसका क्रोमी का अगर देखते हैं, जो सबसे पॉपुलर nft कलेक्शन है, उसकी सप्लाई लाइक 10,000 के आसपास है ऑलमोस्ट, उसके हिसाब से फ्लोर प्राइस काफ़ी सही है। तो ये तो काफ़ी सिंपल nft है, राइट। एक हिसाब से लाइन ही <laughs> ड्रॉ की गई है, बट यहाँ पे देखो कलर चेंज हो रहा है। Generative art में कुछ कुछ ऐसी चीज़ें होती है, एनिमेशंस वगैरह होता है, कलर्स यहाँ पे चेंज हो रहा है, तो ये एक थोड़ा सा इसको यूनिक बनाता है। इस हिस्टोरिकल पीस है, लाइक हिस्टोरिकल, लाइक सबसे पहला ओजी nft कलेक्शन आर्ट ब्लॉक का इसको बोल सकते हो, तो इसकी वजह से इसकी प्राइस बढ़ी है। रिसेंटली जो आर्ट ब्लॉक का nft कलेक्शन राइज कर रहा है उसका नाम है फ्रेंडशिप ब्रेसलेट्स। सो इसका फ्लोर प्राइस भी काफ़ी सही गया है, पॉइंट सिक्स ईथर के आसपास अभी चल रहा है। और इसका फ्लोर प्राइस एक टाइम पे पॉइंट वन था और ये फ्री मिंट था, और इसके फ्री मिंट की जो क्लेम विंडो है वो क्लोज हो चुकी है। फ्री मिंट सबके लिए था, जिनके पास आर्ट ब्लॉक का nft था उनके लिए था, तो जिन्होंने क्लेम करना था उन्होंने क्लेम कर दिया, कई लोगों ने क्लेम नहीं किया। इसकी जो टोटल सप्लाई है वो thirty eight thousand four twenty three के आसपास है। तो ये जो आर्ट पीस है वो किस टाइप से, वो एक बार अगर आप देखना चाहो तो इस पर क्लिक करते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा उनका अमेजिंग थॉट प्रोसेस है इसके पीछे। और जितने भी आर्ट ब्लॉक के NFTs आप देखोगे तो उस पर इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप उनके बारे में पढ़ो कि वो क्या थॉट प्रोसेस है आर्टिस्ट का। तो ये एक ब्रेसलेट टाइप से यहाँ पे बनाया गया है, तो इसको इसी तरीके से आप you know real time पे भी ब्रेसलेट बना सकते हो। तो उसका इंस्ट्रक्शन वगैरह भी आपको यहाँ पे पूरा मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करोगे तो। तो इस टाइप से आप देख सकते हो, तो पूरा बताएगा कि इस टाइप से आप ब्रेसलेट बना सकते हो। तो ये काफ़ी अलग टाइप की you know thought process है और काफ़ी आर्टिस्टिक माइंडसेट होता है इन सब के पीछे। तो कई बार हम जैसे लोग समझ नहीं पाते, बट काफ़ी सही चीज़ है, लाइक अमेजिंग चीज़ है। आर्ट ब्लॉक के कई सारे nft कलेक्शंस काफ़ी अमेजिंग है। और ट्रेंडिंग कलेक्शंस में अगर देखते हैं तो यहाँ पे ये फ्रेंडशिप ब्रेसलेट जो है वो तो ट्रेंडिंग चल ही रहा है। इसके अलावा टॉयज़ जो है अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ, ये भी ट्रेंडिंग में चल रहा है। और उसके बाद तो सारे nft की फ्लोर वन ईथर से ऊपर है। और कुछ nft कलेक्शंस के फ्लोर वैसे कम है, बट अगेन वहाँ पे ये चीज़ डिपेंड करती है कि फ्लोर कम है इसका मतलब ये नहीं कि वो राइज होगा, राइट। यहाँ पे अगर आप ऐसे सोच के चल रहे हो ना कि ये आर्ट ब्लॉक के nft में फ्लिप कर पाऊँगा, सारे जो भी मैं बाई कर रहा हूँ सस्ता देख के बाई कर रहा हूँ ईजिली फ्लिप कर पाऊँगा, तो वो माइंडसेट गलत है। ये अगर आप एक कलेक्टर हो, आर्ट कलेक्टर हो, तब तो आप इनको बाई कर सकते हो, क्योंकि फ्लिपिंग तब ईजी हो सकती है जब ट्रेंडिंग कलेक्शंस हो। जैसे फ्रेंडशिप ब्रेसलेट आप बाई कर रहे हो तो हो सकता है आप फ्लिप कर पाओ, और उसकी हाइप काफ़ी ज़्यादा है। कम्युनिटी में ऐसी बात भी चल रही है कि ये नेक्स्ट क्रोमी स्क्विगल बन सकता है, क्योंकि क्रोमी स्क्विगल भी स्नोफ्रो ने लॉन्च किया था और स्नोफ्रो ने इस, इस प्रोजेक्ट को भी स्टार्ट किया है, फ्रेंडशिप ब्रेसलेट को। उसका ही कहीं ना कहीं ये प्रोजेक्ट आर्टिस्ट कोई दूसरा उन्होंने हायर किया था, बस स्नोफ्रो ने इसको लीड किया है, तो कहीं ना कहीं इसकी वजह से इसकी हाइप काफ़ी बनी है। तो फ्रेंडशिप ब्रेसलेट्स तो मेरे को काफ़ी सही लगता है, लाइक मैं तीन होल्ड करता हूँ। इसके अलावा मैंने आर्ट ब्लॉक के nft वैसे और भी लिए हुए हैं पहले, और उनकी फ्लोर प्राइस भी ज़्यादा थे, तो मैं, मैं अपना कलेक्शन एक बार आपको दिखाता हूँ।
उससे एक बार आइडिया आपको लगेगा कि किस टाइप से आपको अगर बाई करना है तो किस टाइप से करना है। तो इससे पहले मैंने ये दो कलेक्शन वैसे लिए थे, लेटेंट स्प्रिट्स करके और ये स्पीरो फ्लेक्स करके। तो पहले मेरा माइंडसेट ऐसा ही था कि मैं भी सस्ता वाला बाई करूँगा, राइट। तो ये जो मैंने बाई किया था वो पॉइंट टू फोर इथर में किया था। तो ये मेरे को थोड़ा ऐसा लगा कि यार ये तो सही है, लाइक थोड़ा सा कलर वलर चेंज कर रहा है तो मेरे को सही वाइब्स आई, तो मैंने इसको बाई कर दिया। और तब मेरे को इतना नॉलेज था नहीं, मैंने इतना कुछ पढ़ा वगैरह इसके बारे में था नहीं। तो इसका फ्लोर डाउन चल रहा है, पॉइंट जीरो एट थ्री चल रहा है। ये कलेक्शन मैंने फोमो में बाई किया था और, और उसके बाद मैंने देखा भी था, तो ये Generative Art मेरे को काफ़ी सही लगा था लेटेंट स्प्रिट्स का। तो यहाँ पे आप देखोगे तो पॉइंट थ्री सेवन पे मैंने बाई किया था, अभी इसकी फ्लोर चल रही है पॉइंट जीरो एट एट, तो यहाँ पे भी फ्लोर डाउन है। सो, कहने का बात ये है कि सस्ता देख के बाई करने की कोई बात नहीं है। सस्ता देख के बाई करोगे तो ज़रूरी नहीं कि उसकी फ्लोर बढ़े। और कई बार कुछ ऐसे मिंट आते हैं, उनकी डिमांड Twitter पे फैब्रिकेटेड बन जाती है, लोग उसको ऐसी फैब्रिकेशन करते हैं कि यार अच्छा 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 फोमो बनाने के लिए। तो इसका ही फोमो, फोमो बना था, Twitter से ही मैंने देखा था, मैंने बाई कर लिया। तो यहाँ पे जो आपके गैस है वो गलत हो सकते हैं nFTs में। जब भी आप बाई करते हो, जनरेटिव कर रहे हो, पीएफपी कर रहे हो, दस में से आपके आठ गैस है वो गलत हो सकते हैं। आठ जगह आप इन्वेस्टमेंट जो कर रहे हो वो गलत इन्वेस्टमेंट हो सकते हैं, वहाँ पे आपको लॉस हो सकता है। ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है, राइट। चाहे प्रोफाइल पिक्चर में कर रहे हो, जनरेटिव में कर रहे हो, ये बेसिक चीज़ है, इसका आपको ध्यान रखना जरूरी है। उसके बाद आपको जो इन्वेस्टमेंट करना है वो आपका कॉल है। फ्लिपिंग माइंडसेट के साथ करना जरूरी है कि ऐसे nft लोग जिनको फ्लिप कर पाओ, होल्ड करो कुछ nft, बट ज़्यादा nft आपको सेल करने हैं प्रॉफिट के साथ। मेरे को आप वैसे पूछोगे कौन से NFTs अच्छे हैं और लेने चाहिए इसमें पर्टिकुलर ArtBlocks पे, तो अभी के लिए फ्रेंडशिप ब्रेसलेट ही मेरे को सबसे सही लग रहा है। सस्ता देख के मैं कोई सजेस्ट नहीं करूँगा कि ये ले लो वो ले लो, क्योंकि मैंने ये सब चीज़ें देखी हुई है कि ये चीज़ें वर्कआउट नहीं करती है। कई बार कर जाए तो अच्छी बात है, एक्सपोजर के लिए लेना है तो ले सकते हो, बट इतनी उम्मीद मत लगाओ कि ये अच्छा जाएगा ही जाएगा। तो वो चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो। इसके अलावा ArtBlocks तो आपका इथेरियम पे हो गया, और तेजोस पे एक और Generative Art का एक मार्केट प्लेस है, उसको FxHash बोलते हैं, और ये भी काफ़ी पॉपुलर है। यहाँ पे आपको कम प्राइस पे NFTs मिल जाते हैं Generative Art के, तेजोस के अगेंस्ट है और लाइक इतनी ज़्यादा प्राइस नहीं होती, कुछ NFTs आपको काफ़ी सस्ते भी मिल जाते हैं। इस पर कौन से टॉप कलेक्शन है उनकी अगर बात करते हैं तो ये यहाँ पे आपको इसकी मार्केट प्लेस पे आप देख सकते हो हाईएस्ट वॉल्यूम ऑल टाइम के हिसाब से। तो ये सारे कलेक्शंस यहाँ पे है। और अभी सेवन डेज़ के हिसाब से कौन सा nft कलेक्शन अच्छा कर रहा है, तो ये साउथर्न गॉथिक करके ये काफ़ी सही चल रहा है। इसके अलावा ट्रस्ट है, किंडर है। बाकी मेरे को इतना FxHash का इतना आइडिया नहीं है, मैं लाइक यहाँ पे nft इतना कलेक्ट नहीं किया है। ये प्लेटफॉर्म मेरे लिए वैसे नया है, बट ये प्लेटफॉर्म काफ़ी राइज हो रहा है, कई लोग यहाँ पे भी कलेक्ट करते हैं। कई अच्छे आर्टिस्ट जो है वो दोनों जगह लॉन्च करते हैं, आ, उस Artblocks पे भी करते हैं, FxHash पे भी करते हैं। तो कई बार ऐसा होता है कि Artblocks पे उनके nft की प्राइस ज़्यादा होती है बट FxHash पे कम होती है। अगर इस पर आपको डीप में घुसना है, आपको ऐसा है कि इसको मेरे को मास्टर करना है Generative Art वाले सीन को, तो आपको आर्टिस्ट को फॉलो करना पड़ेगा। आर्टिस्ट को फॉलो करके उसके वर्क को फॉलो करना पड़ेगा। ये देखना पड़ेगा वो कहाँ कहाँ पे मिंट कर रहा है, तेजोस पे कर रहा है, Artblocks पे कर रहा है। तो अगर तेजोस पे जनरली लोग करते हैं तो उनकी मिंट प्राइस भी कम होती है और मार्केट प्लेस पे भी ज़्यादा प्राइस होती नहीं है। तो उसी बंदे का पीस अगर आप तेजोस पे कलेक्ट करते हो जिसका Artblocks पे भी कलेक्शन है, तो वो काफ़ी सही चीज़ है। उस पर तेजोस पे भी प्राइस बढ़ जाती है। तो तेजोस पे भी NFTs अच्छे परफॉर्म करते हैं, ऐसी बात नहीं है। इथेरियम के बाद Generative Art पे तेजोस ही ज़्यादा यूज़ होता है। तेजोस Generative Art पे काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है, काफ़ी बड़ा मार्केट प्लेस है FxHash, तो इसको आप Explore कर सकते हो। और इसमें जैसे इसका फ्लोर प्राइस अगर आप देखते हो तो 79 फ्लोर चल रहा है, 60-70 डॉलर का आपको मिल रहा है इजीली यहाँ पे, राइट। तो इस टाइप से अगर आपको वैसे एक्सपोजर लेना है Generative Art में कि सस्ता लेना है बट मेरे को एक्सपोजर लेना है, उसमें कोई ज़रूरी नहीं कि आप फ्लिप कर पाओ, राइट। ये आपको समझना है, तो FxHash try कर सकते हो। और एक चीज़ और है कि ये Generative Art अगर आप सीख लेते हो कैसे बनाना है, किस टाइप से करना है, तो वो सबसे अमेजिंग है और वो FxHash पे आप सीख सकते हो। उसके लिए यहाँ पे सैंडबॉक्स का एनवायरनमेंट है जो आप टेस्टिंग वगैरह करके देख सकते हो। डॉक्यूमेंट आपको मिल जाएंगे, यूट्यूब पे आपको कई सारे वीडियो मिल जाएंगे Generative Art बनाने के, और यहाँ पे पूरा डॉक्यूमेंटेशन वगैरह FxHash का काफ़ी सही है, आप ट्राई कर सकते हो। तो अगर आप अच्छे जनरेटिव आर्टिस्ट बनते हो, राइट, अगर आप ऑलरेडी एक आर्टिस्ट हो और आप थोड़ा कोडिंग वोडिंग भी सीख लेते हो, लेयर डिजाइन करना सीख लेते हो, थोड़ा जावा स्क्रिप्ट वगैरह सीख लेते हो, किस टाइप से जनरेटिव टोकन बनाने वो सीख लेते हो, तो अल्टीमेटली यहाँ पे करियर काफ़ी सही है। और अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है Artblocks में, Artblocks पे एप्लीकेशंस वगैरह देनी पड़ती है और क्यूरेशन वाले में पार्ट में जाना है, क्यूरेटेड कलेक्शंस में जाना है, तो आपको अप्लाई करना पड़ता है। अगर आप क्यूरेटेड कैटेगरी में चले गए तो आपके करियर काफ़ी अमेजिंग हो सकता है, राइट। क्यूरेटेड वाले सेक्शन में आप अगर कोई 500 nft का भी मिंट चलाते हो 0.1 ईथर की प्राइस पे, तो आराम से सेल आउट कर सकते हो, 50 ईथर कमा सकते हो। बट Generative Art सीखना भी खाने का काम नहीं है। <laughs> एक तो आपका आर्टिस्टिक माइंडसेट होना चाहिए, आपको आर्ट की समझ होनी चाहिए और साथ में कोडिंग भी आनी चाहिए। तो ये काफ़ी क्लियर कॉम्बिनेशन है, इसलिए उनके जो आर्ट पीस है वो भी काफ़ी रेयर है, उसकी वजह से उनका ग्रोथ भी काफ़ी सही होता है। सो ये ओवरऑल मेरे थॉट्स हैं जनरेटिव आर्ट्स के अराउंड। और ArtBlocks को आप और Explore कर सकते हो, अपकमिंग मिंट्स को ट्रैक कर सकते हो, आर्टिस्ट को फॉलो कर सकते हो, आर्टिस्ट की प्रोफाइल्स आपको यहाँ पे सब दिख जाएगी, वो आप फॉलो करो। उसके अलावा FxHash पे कौन कौन से आर्टिस्ट है जो ArtBlocks पे भी मिंट करते हैं, उनको फॉलो करो। इसके अलावा आप ये सांसा करके वेबसाइट है, इसको ट्रैक करो, फ्लोर प्राइस वगैरह ये सब आप ट्रैक कर सकते हो। और बाकी कलेक्शंस की बात करते हैं तो फ्रेंडशिप ब्रेसलेट जो है वो मेरे को सबसे सही लगता है और इसकी हाइप अच्छी है, डिमांड अच्छी है और ऐसा शॉर्ट टर्म कुछ ऐसे राइज वाइज होने का कोई सीन नहीं है। अगर आप इन्वेस्टमेंट भी कर रहे हो, उसमें कुछ पैसा डाल भी रहे हो, 0.6 ईथर चल रहा है, तो पहली बात तो उतना आपके पास पास इन्वेस्टमेंट होना चाहिए कि तभी आप डालो। रिस्क मैनेजमेंट आपको फॉलो करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि 0.6 पड़ा है सारा का सारा डाल दिया, ऐसा तो बिल्कुल मत करना। और उसकी फ्लोर प्राइस राइज होगी ही नहीं होगी, सब्जेक्टिव है। कम्युनिटी में ऐसी हाइप चल रही है, डिमांड चल रही है, उस हिसाब से ये हो सकता है उसकी फ्लोर प्राइस राइज हो, ये भी हो सकता है नहीं हो।
उसके हिसाब से अगर आपको बाई करना है तो वो सोच के ही करो। बाकी this is not a financial advice, ये जो वीडियो मैंने एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाया है, तो उससे आपको अल्टीमेटली ये चीज़ों का आइडिया लगेगा किस टाइप से चीज़ें काम करती है, किस टाइप से Generative Art होता है और किस टाइप से इस अपॉर्चुनिटी का आप फ़ायदा उठा सकते हो। So that is all from my side in this video. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। NFTs के ऊपर और भी कई सारे वीडियो बनाए, nft की Masterclass बिल्कुल चेक करना, उसमें मैंने 10 एपिसोड की पूरी सीरीज़ बनाई है, उसमें NFTs को अच्छे से एक्सप्लेन किया है। nft क्या है, nft क्या करता है, nft के यूज़ केस क्या है, nft के फ्यूचर क्या है, सब कुछ मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है। और पाँच-पाँच मिनट की वीडियो है तो लाइक एक घंटे में पूरा Masterclass आप इजीली देख सकते हो। तो टाइम निकाल के उसको बिल्कुल देखना ताकि NFTs के अराउंड आपकी अंडरस्टैंडिंग बने, फ्यूचर में काफ़ी हेल्प करेगा। कि आपके कोई और क्वेश्चंस वगैरह हो तो you can always ask me in comment. मिलते हैं नए वीडियो में जल्दी। Thank you.